LOTUS AYURVEDA INDIA में आपका स्वागत है। मैं हूं utpalchaudhary। ग्लूकोमा आंख से जुड़ी एक गंभीर बीमारी है। इसे आम भाषा में काला मोतिया कहा जाता है। यह बीमारी ऑप्टिक नर्व्स को नुकसान होने के कारण होती है। ग्लूकोमा का सही समय पर इलाज न होने के कारण मरीज के आंख की रोशनी हमेशा के लिए चली जा सकती है। ग्लूकोमा की समस्या में सबसे पहले मरीज को धुंधला दिखाई देना शुरू होता है और धीरे-धीरे परेशानी बढ़ने लगती है। असंतुलित खान-पान और खराब जीवन शैली का भी असर ग्लूकोमा पे पड़ता है। ग्लूकोमा के मरीजों को खान-पान का विशेष ध्यान रखने की मैं सलाह देता हूं। इस बीमारी में अगर आप सही ढंग से आंखों का ख्याल नहीं रखते हैं तो इसकी वजह से आपको कई गंभीर परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो अब मैं आपको बता रहा हूं ग्लूकोमा में क्या नहीं खाना चाहिए। ग्लूकोमा के मरीजों को कुछ चीज़ों का सेवन करने से बचना चाहिए, जैसे खाद्य पदार्थ जिनका सेवन करने से ऑकुलर प्रेशर बढ़ जाता है, उनका सेवन करने से ग्लूकोमा की परेशानी का खतरा बढ़ जाता है। ऑप्टिक नर्व्स को हेल्दी रखने के लिए रखने और क्षति से बचाने के लिए आपको इन फूड का सेवन करने से बचना चाहिए। तो सबसे पहले है कॉफ़ी का सेवन आपको नहीं करना है। कैफीन का अधिक सेवन करने से आपका ब्लड प्रेशर और आंखों का दबाव बढ़ता है। ऑकुलर प्रेशर बढ़ने के कारण आपकी ऑप्टिक नर्व्स को नुकसान होने का खतरा रहता है। इसकी वजह से ग्लूकोमा के मरीजों की परेशानियां बढ़ सकती हैं और इसके लिए आपको ग्लूकोमा में कैफीन युक्त पदार्थ, खाद्य पदार्थों और कॉफ़ी का सेवन कम करना चाहिए या बंद कर देना चाहिए। Choice is your. दूसरा है ट्रांस फैट। ट्रांस फैट का सेवन बहुत ज़्यादा करने से आपको ग्लूकोमा का खतरा रहता है। ग्लूकोमा के मरीजों को इसलिए ट्रांस फैट वाली चीज़ों का सेवन ना करने की सलाह देता हूँ। बहुत ज़्यादा फ्राई किए हुए फूड्स का सेवन करने से आपके शरीर में ट्रांस फैट बढ़ने का खतरा रहता है। ग्लूकोमा में आपको फ्रेंच फ्राई, चिप्स, नमकीन आदि का सेवन कम करने की मैं सलाह देता हूँ। आप हो सके तो इन चीज़ों को बंद कर दें तो ये फ्यूचर के लिए आपके लिए अच्छा है।
अगला है सैचुरेटेड फैट। संतृप्त वसा यानी सैचुरेटेड फैट की अधिक मात्रा वाली चीज़ों का सेवन करने से ग्लूकोमा के मरीजों का परेशानी बढ़ सकती है। इसका ज़्यादा सेवन आपके शरीर में हाई कोलेस्ट्रॉल का कारण हो सकता है। इसलिए ग्लूकोमा के मरीजों को फैटी बीफ, मक्खन, पनीर, डेयरी प्रोडक्ट्स का संतुलित मात्रा में सेवन करने की मैं सलाह देता हूँ। अगला है नमक का अधिक सेवन। बहुत ज़्यादा मात्रा में नमक का सेवन करने से भी आपकी आंखों से जुड़ी परेशानियों का खतरा रहता है। नमक ज़्यादा खाने से ब्लड प्रेशर बढ़ता है, इसकी वजह से आंखों का दबाव बढ़ सकता है। इसलिए ग्लूकोमा के मरीजों को नमक का सेवन कम करने की मैं सलाह देता हूँ। ग्लूकोमा के समस्या में फूड्स का सेवन कम करने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। ग्लूकोमा के मरीजों को विटामिन ए, बी और सी से भरपूर फूड्स का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा इस समस्या में मरीजों को हरी सब्जियां, ताज़े फल और अनाज डाइट में शामिल करने चाहिए। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी बजा दें, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।